पहला और दूसरा शमूएल की पुस्तकें। हमारी आज की बाइबल में ये दो अलग-अलग पुस्तकें हैं, लेकिन ये विभाजन केवल चर्म पत्र की लंबाई के कारण किया गया है। मूल रूप से इसे एक सुसंगत कहानी के रूप में लिखा गया था। इस वीडियो में हम सिर्फ पहला शमूएल की पुस्तक के विषय में ही बात करेंगे। जब इस्राएल को मिस्र के दासत्व से छुड़ा लिया गया तो उन्होंने सिनै पर्वत पर परमेश्वर के साथ एक वाचा बांधी और अंततः प्रतिज्ञा के देश में प्रवेश किया। वहां इस्राएल को परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य रहना था तथा वाचा की आज्ञाओं का पालन करना था। शमूएल की पुस्तक से पहले न्यायियों की पुस्तक ने दर्शाया कि कैसे इस्राएल उस कार्य में पूरी तरह से असफल रहा। यह नैतिक गड़बड़ी का समय था और इसने इस्राएल की बुद्धिमान, विश्वास योग्य अगुवों की जरूरत को प्रकट किया। शमूएल की पुस्तक इस जरूरत का उत्तर प्रदान करती है। शमूएल की कहानी की पुस्तक तीन मुख्य चरित्रों पर ध्यान देती है। भविष्यवक्ता शमूएल, जहां से पुस्तक को उसका नाम मिलता है, राजा शाऊल और उसके बाद राजा दाऊद। और इन तीनों ने इस्राएल को न्यायियों के द्वारा शासित गोत्रों के समूह से यरूशलेम में राजा दाऊद के द्वारा शासित एक एकीकृत राज्य में बदल दिया। और शमूएल की पुस्तक में एक आकर्षक रचना है जो इन तीन चरित्रों की कहानी को चार मुख्य भागों में एक साथ बुनती है। पुस्तक के पहले भाग में शमूएल एक प्रमुख अगुवा और भविष्यवक्ता है, लेकिन वो अगले भाग में भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जो कि शाऊल की कहानी है, और इसे दो रूपों में बताया गया है, शाऊल का अधिकार में बढ़ना और फिर उसकी असफलताएं, और दूसरा भाग उसके पतन तथा उसकी दुखद मृत्यु के विषय में है। और फिर शाऊल की मृत्यु के किस्से को दाऊद के अधिकार में उठने के साथ जोड़ा जाता है, और फिर दाऊद की कहानी को भी दो भागों में बताया गया है। पहला, वो अपनी सफलता का आनंद लेता है और उसके बाद वो अपने परिवार और फिर अपने राज्य के धीमे आत्मविनाश में अपनी दुखद असफलता का सामना करता है। ये पुस्तक एक उपसंहार के साथ समाप्त होती है जो पूरी कहानी पर फिर से ध्यान देता है। तो आइए गहराई में चले और देखें कि ये सब कैसे होता है। पहला भाग कहानी को न्यायियों की पुस्तक की गड़बड़ी से आगे बढ़ाता है। वहां हम हन्ना नामक एक स्त्री की दिल को छू लेने वाली कहानी को देखते हैं। वो बहुत दुखी है क्योंकि उसके कोई संतान नहीं थी और परमेश्वर के अनुग्रह से उससे अंततः शमूएल नामक एक पुत्र उत्पन्न होता है। अध्याय दो में वो आनंद से भरकर यह अद्भुत गीत गाती है और उस गीत का विषय ये है कि परमेश्वर कैसे अभिमानियों का विरोध करता है और नम्र लोगों को ऊंचा उठाता है। इस बारे में कि कैसे विपत्तियों और मानवीय बुराई के बावजूद परमेश्वर इतिहास में अपने उद्देश्यों को पूरा कर रहा है, और ये इस विषय में भी है कि कैसे परमेश्वर एक दिन अपने लोगों के लिए एक अभिषिक्त राजा को खड़ा करेगा। अब हन्ना की कविता को पुस्तक के आरंभ में रखा गया है ताकि इन प्रमुख विषयों को प्रस्तुत किया जाए जिन्हें हम पूरी कहानी में देखेंगे, जैसे कि अगली कहानी। शमूएल बड़ा होता है तथा इस्राएल के लोगों का एक महान भविष्यवक्ता और अगुवा बन जाता है। उसी समय पलिश्ती इस्राएल के मुख्य शत्रुओं के रूप में अपनी शक्ति में बढ़ जाते हैं और इस महत्वपूर्ण लड़ाई में इस्राएली अभिमानी हो जाते हैं और प्रार्थना करने तथा परमेश्वर से सहायता मांगने के बजाय वे वाचा के संदूक को किसी जादुई चिन्ह के रूप में बाहर लाकर दिखाते हैं, मानो वो उन्हें युद्ध में ऐसे ही जीत प्रदान कर देगा। उनके अभिमानी रवैये के कारण परमेश्वर इस्राएल को युद्ध में हारने देता है और वाचा का संदूक चुरा लिया जाता है। पलिश्ती संदूक को ले जाते हैं और वे इसे अपने देवता दागोन के मंदिर में रख देते हैं और फिर इस्राएल का परमेश्वर उन लोगों पर विपत्ति भेजने के द्वारा पलिश्तियों और उनके देवता दागोन को बिना सेना के ही पराजित कर देता है। और फिर अब जाहिर है कि पलिश्तियों को संदूक नहीं चाहिए और वे इसे वापस इस्राएल में भेज देते हैं। और इस छोटी सी कहानी का सार यही प्रतीत होता है। परमेश्वर इस्राएल का विजय चिन्ह नहीं है और वो पलिश्तियों के अभिमान का विरोध करता है, परंतु साथ ही अपने लोगों के अभिमान का भी। और इसलिए यदि इस्राएली परमेश्वर की वाचाई आशीष का अनुभव करना चाहते हैं तो उन्हें विनम्र और आज्ञाकारी बने रहने की जरूरत है और वो आशीष अगले बड़े भाग में प्रकट होती है। अब इस्राएली शमूएल के पास आकर कहते हैं, सुनो, बाकी सब राष्ट्रों के समान हमें भी एक राजा चाहिए, जाकर हमारे लिए एक राजा ढूंढो। शमूएल थोड़ा दुखी हो जाता है और परमेश्वर से सलाह करने के लिए जाता है और परमेश्वर ये कहता है, हाँ, उनके सारे इरादे गलत हैं, लेकिन यदि वे एक राजा ही चाहते हैं तो उन्हें एक राजा दे दो। हमारा परिचय शाऊल नामक चरित्र से होता है। अब शाऊल एक निराशाजनक चरित्र है क्योंकि उसकी शुरुआत बड़ी उम्मीदों से भरी होती है। वो लंबा है, अच्छा दिखता है, वो राजा बनने के लिए एक आदर्श उम्मीदवार है, लेकिन उसके चरित्र में गंभीर खामियां हैं। वो बेईमान है, उसमें खराई की कमी है और वो अपनी गलतियों को मानना नहीं चाहता और इसलिए ये खामियां उसके पतन का कारण बन जाती हैं। शुरू शुरू में वो कुछ लड़ाइयां जीतता है, लेकिन उसकी खामियां इतनी गंभीर हैं कि वो अंततः परमेश्वर की आज्ञाओं का खुलेआम उल्लंघन करने के द्वारा स्वयं को अयोग्य ठहरा देता है। तब वृद्ध शमूएल शाऊल और इस्राएल का विरोध करता है। उसने लोगों को चेतावनी दी थी कि उन्हें केवल ऐसे राजा से ही लाभ प्राप्त होगा जो नम्र और परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य होगा, नहीं तो इस्राएल के राजा विनाश ही लेकर आएँगे। फिर वो शाऊल को बताता है कि परमेश्वर उसके स्थान पर एक नए राजा को खड़ा करने जा रहा है और इस प्रकार शाऊल का पतन शुरू हो जाता है। और उसी समय परमेश्वर उस नए राजा को खड़ा करने के लिए पृष्ठभूमि में काम कर रहा है। वो दाऊद नाम का एक महत्वहीन चरवाहा बालक है। उसमें राजा बनने की बहुत ही कम संभावना है, लेकिन दाऊद और गोलियत की प्रसिद्ध कहानी दर्शाती है कि परमेश्वर द्वारा दाऊद का चुनाव उसके परिवार की स्थिति पर नहीं, बल्कि इसराइल के परमेश्वर पर उसके अपने पूर्ण और विनम्र विश्वास पर आधारित था। और इस प्रकार इस कहानी में हन्ना के गीत के सब विषय पाए जाते हैं। अभिमानी शाऊल और गोलियत का पतन हो जाता है, जबकि नम्र दाऊद को ऊंचा उठाया जाता है। यहां से हम देखते हैं कि शाऊल धीरे-धीरे पागलपन की ओर बढ़ता जाता है, जबकि दाऊद अधिकार को प्राप्त करता है। अब दाऊद शाऊल के सेनापति के रूप में काम करना शुरू करता है। वो सब युद्धों को जीतता है और वो बहुत प्रसिद्ध भी हो रहा है। इस कारण शाऊल ईर्ष्या से भर जाता है और वो दाऊद का पीछा करने लगता है, उसे ढूंढता है और उसे मार डालने की कोशिश करता है। दाऊद ने कुछ भी गलत नहीं किया है और इसीलिए दाऊद भागकर जंगल में इंतजार करता है। यहाँ हम दाऊद के सच्चे चरित्र को देखते हैं। उसे शाऊल को मारने के कई अवसर मिलते हैं, लेकिन वो उसे नहीं मारता। वो केवल ये भरोसा रखता है कि शाऊल की बुराई के बावजूद परमेश्वर अपने लोगों के लिए एक राजा को खड़ा करेगा। ये भी दिलचस्प है कि दाऊद के कई भजन, जिन्हें आप भजन संहिता में पाते हैं, उसके जीवन की इसी अवधि से जुड़े हुए हैं और वे सब भरोसे के इसी दृष्टिकोण को व्यक्त करते हैं। और इस प्रकार पुस्तक के इस खंड का अंत पलिश्तियों के विरुद्ध युद्ध में हारने के बाद शाऊल की भयानक मृत्यु के साथ होता है। पहला शमूएल की पुस्तक में आपको बाइबल की सबसे गहरी और बहुत अच्छी तरह से बताई गई कहानियां मिलती हैं और इसमें शाऊल तथा दाऊद के चरित्रों को बहुत वास्तविक रूप से दर्शाया गया है और लेखक उन्हें चरित्र अध्ययनों के रूप में प्रस्तुत करता है ताकि आप उनमें अपने आप को देख सकें। अतः शाऊल की कहानी में हम एक चेतावनी को देखते हैं। ये महत्वपूर्ण है कि हम अपने चरित्र की खामियों पर ध्यान दें और ये देखें कि वे हमें और अन्य लोगों को कैसे नुकसान पहुंचाती हैं और परमेश्वर की सहायता से हमें स्वयं को नम्र करने और हमारे अंधकारमय पहलू को सुलझाने की आवश्यकता है ताकि शाऊल की कहानी कहीं हमारी कहानी न बन जाए। दूसरी ओर दाऊद को हमारे जीवन में परमेश्वर के समय के प्रति धैर्य और भरोसा रखने वाले के एक उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया गया है। वो जंगल में भाग रहा है और शाऊल उसका पीछा कर रहा है। दाऊद के पास ये सोचने का हर कारण था कि परमेश्वर ने उसे त्याग दिया है, लेकिन वो ऐसा नहीं सोचता। इसलिए दाऊद की कहानी हमें ये भरोसा रखने को प्रोत्साहित करती है कि मानवीय बुराई के बावजूद परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करने और विनम्र लोगों को ऊंचा उठाने के अपने उद्देश्यों को पूरा कर रहा है। और पहला शमूएल की पुस्तक इसी विषय में है।